हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel next exam study IQ पर। आज है 10 जुलाई 2020 और हम आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में हुए virtual ministerial on climate action के चौथे संस्करण में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? तो है हमारे देश के पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी द्वारा virtual ministerial on climate action के चौथे संस्करण का प्रतिनिधित्व किया गया है। और इसमें प्रकाश जावड़ेकर जी ने विकसित देशों से विकासशील देशों को वित्तीय और तकनीकी सहायता देने के लिए अपनी भागीदारी करने का आह्वान किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिक नीति की विशेषज्ञ समिति के सदस्य के रूप में चुना गया है? तो है सिजो कुरुविला जॉर्ज को विज्ञान और प्रौद्योगिक नीति की विशेषज्ञ समिति के सदस्य के रूप में चुना गया है। ये हैं सिजो कुरुविला जॉर्ज और ये केरल से चुने गए एकमात्र विशेषज्ञ समिति के सदस्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में डिजिटल हाट का शुभारंभ किया गया है? तो यह बांग्लादेश में डिजिटल हाट का शुभारंभ किया गया है। अब ये डिजिटल हाट क्या है? तो एक ऐसा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो कि ईद से पहले जो ईद पर पशुओं की बलि दी जाती है उनकी ऑनलाइन खरीदारी और बिक्री इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने डीआरडीओ के साथ आकाश मिसाइल वेपन सिस्टम के लाइसेंस समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यह बीडीएल ने डीआरडीओ के साथ आकाश मिसाइल वेपन सिस्टम के लाइसेंस समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। और ये जो आकाश मिसाइल है वो सरफेस टू एयर रक्षा प्रणाली से लैस है। बात हुई बीडीएल की, तो बीडीएल की फुल फॉर्म है भारत डायनामिक्स लिमिटेड और इसकी स्थापना 1970 में की गई थी और बीडीएल का मुख्यालय हैदराबाद में स्थित है और बीडीएल के सीएमडी हैं सिद्धार्थ मिश्रा। अब डीआरडीओ के साथ यह समझौता हुआ है तो डीआरडीओ की फुल फॉर्म है defence research and development organisation, Hindi में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। और डीआरडीओ की स्थापना 1958 में की गई थी और डीआरडीओ का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है और डीआरडीओ के चेयरमैन हैं doctor G Satish Reddy. Next question है, हाल ही में जगदीप उर्फ शोरमा भोपाली का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो वो एक अभिनेता थे। ये थे जगदीप उर्फ शोरमा भोपाली, जिनका हाल ही में निधन हुआ है और ये एक हमारे देश के बॉलीवुड के जाने माने हास्य अभिनेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने औपचारिक रूप से WHO से बाहर होने की घोषणा की है? तो अमेरिका देश ने औपचारिक रूप से WHO से बाहर होने की घोषणा की है। बात हुई अमेरिका की, तो अमेरिका की राजधानी है वॉशिंगटन DC, राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका की करेंसी है अमेरिकन डॉलर। और बात हुई है यहाँ WHO की भी, तो WHO की फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और हिंदी में विश्व स्वास्थ्य संगठन। और WHO की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को की गई थी और WHO का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा 5 जल आपूर्ति परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया है? क्या है मणिपुर राज्य के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह द्वारा 5 जल आपूर्ति परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया है। बात हुई है मणिपुर की, तो मणिपुर की राजधानी है इम्फाल, मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह और राज्यपाल हैं नजमा हेपतुल्ला और मणिपुर हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं रामालिंगम सुधाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश खसरा और रूबेला बीमारी मुक्त देश बना है? तो है मालदीव और श्रीलंका, दोनों ही देश खसरा और रूबेला बीमारी मुक्त देश बने हैं। और इन दोनों ही देशों ने 2023 तक खसरा और रूबेला बीमारी से मुक्त होने का टारगेट रखा था, लेकिन ये 2020 में ही इन दोनों ही बीमारी खसरा और रूबेला से मुक्त हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडिया ग्लोबल वीक 2020 का उद्घाटन किसने किया है? तो हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा इंडिया ग्लोबल वीक 2020 का उद्घाटन किया गया है। और यह इंडिया ग्लोबल वीक 2020 ब्रिटेन में आयोजित किया जा रहा है और इसमें 30 देशों के 5000 प्रतिभागी शामिल होंगे। अब इसकी थीम क्या है? तो इसकी थीम है be the revival India and a better new world. Next question है, हाल ही में किसे वेक्टस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है?
तो सैफ अली खान और करीना कपूर खान दोनों को ही वैक्स इंडिया लिमिटेड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। और वैक्स इंडिया इंडस्ट्रीज लिमिटेड के नए मार्केटिंग अभियान वैक्स इंडिया की वाटर लाइन को भी अभी लॉन्च किया गया है और जिसका ही ब्रांड एम्बेसडर सैफ अली खान और करीना कपूर खान को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सेल्फ स्कैन ऐप लॉन्च किया है? तो पश्चिम बंगाल राज्य के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी द्वारा सेल्फ स्कैन ऐप लॉन्च किया गया है। अब ये सेल्फ स्कैन ऐप क्या है? तो यह एक ऐसा ऐप है जिसके द्वारा आप अपने मोबाइल से ही अपने डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करके सेव कर सकते हैं। और यह ऐप पश्चिम बंगाल राज्य के सूचना प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा विकसित किया गया है। बात हुई है पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता, मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी और पश्चिम बंगाल के राज्यपाल हैं जगदीप धनखड़। और पश्चिम बंगाल के हाईकोर्ट को कोलकाता हाईकोर्ट कहा जाता है, जिसके मुख्य न्यायाधीश हैं TBN Radhakrishnan. Next question है, हाल ही में किसे ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? तो यह सचिन अवस्थी को ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। अब यह ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड दिया क्यों जाता है? तो यह अवार्ड उन लोगों को दिया जाता है जो समाज और दुनिया को बेहतर बनाने के लिए निस्वार्थ रूप से काम करते हैं। उन्हीं लोगों को ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में AIBA द्वारा जारी रैंकिंग लिस्ट में कौन शीर्ष पर रहा है? तो है अमित पंघाल AIBA द्वारा जारी रैंकिंग लिस्ट में सबसे शीर्ष पर रहे हैं। यह है अमित पंघाल और ये हमारे देश के इंटरनेशनल बॉक्सिंग प्लेयर हैं, जिन्होंने AIBA द्वारा जारी रैंकिंग लिस्ट में टॉप किया है। और वहीं वुमेन लिस्ट में हमारे देश की बॉक्सिंग प्लेयर मंजू रानी दूसरे नंबर पर रही हैं। बात हुई है AIBA की, तो इसकी फुल फॉर्म है इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन, हिंदी में अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ, और इसकी स्थापना 1946 में की गई थी। और AIBA का मुख्यालय स्विट्जरलैंड में स्थित है और इसके अध्यक्ष हैं मोहम्मद मोस्तसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे TIFF का एम्बेसडर चुना गया है? तो है प्रियंका चोपड़ा को TIFF का एम्बेसडर चुना गया है। अब ये TIFF क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म है Toronto international film festival, Hindi में टोरंटो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, और इसी का एम्बेसडर प्रियंका चोपड़ा को चुना गया है। तो ये थे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। अगर इन क्वेश्चंस में या अन्य किसी भी क्वेश्चन में किसी भी तरह का डाउट हो तो आप हमारे इंस्टाग्राम पेज पर हमें मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वहां से क्लिक करके हमें फॉलो कर सकते हैं।